हेलो डियर फ्रेंड्स, मैं सुमन और स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल Aapki saheli Suman में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ovulation के बारे में, सिम्टम ऑफ ovulation के बारे में। ovulation किसको कहते हैं? एग जब रिलीज़ होता है महिला के अंदर, जब ओवरी से एग रिलीज होता है तो इसको हम ovulation कहते हैं और ये अंडा जिस दिन रिलीज होता है उसको ovulation day बोला जाता है। ovulation day और ovulation की सिम्टम का जानना इसलिए भी ज़रूरी है कि अगर ovulation वाले दिन यानी कि जिस दिन अंडा रिलीज होता है उस दिन और उसके आगे पीछे दो तीन दिन अगर आप अपने हस्बैंड के साथ मिलेंगी तो मैक्सिमम चांस होते हैं pregnancy होने के। अंडा रिलीज होना महिला के अंदर जब ऐसा होता है तो कुछ खास बदलाव आपकी BODY के अंदर आती हैं जिनका जाना बहुत ही ज़रूरी है। तो चलिए बिना देरी के वीडियो शुरू कर लेते हैं। तो महिला के अंदर एग रिलीज होना, इसकी जो खास सिम्टम है तो वो आप पूरा महीना तो अपने अंदर नहीं देखती रहेंगी। एक अप्रॉक्सीमेट आइडिया आपको पता होना चाहिए कि इस दिन आपका तकरीबन ovulation का दिन बनेगा। तो उस दिन से आगे पीछे आप इन सिम्टम को अपने अंदर जज करने की कोशिश करेंगी तो वो अप्रॉक्सीमेट जो दिन होता है जिसे हम ovulation day कहते हैं वो आप कैसे निकालेंगे। तो सबसे पहले आपको अपने साइकिल की लेंथ पता होनी चाहिए कि आपके माहवारी का जो ड्यूरेशन है वो कितना है, साइकिल की लेंथ कितनी है, यानी माहवारी का जो पहला दिन है वहाँ से काउंट करना शुरू करें और अगले महीने जिस दिन पहला दिन माहवारी का शुरू होता है तो उस दिन तक जितने दिन बनते हैं ये साइकिल की एक लेंथ बनती है किसी भी महिला के अंदर। सपोज कि आपके साइकिल की लेंथ है थर्टी डेज, तो आप इसमें से फॉर्मूला ये है कि आप इसमें से 14 माइनस करेंगे तो आपका ovulation का दिन ovulation day निकल आएगा। अगर किसी का 30 है साइकिल की लेंथ तो उसमें से 14 माइनस करें तो ये 16 आपका ovulation day बनेगा। इसी तरह अगर आपके साइकिल की लेंथ 28 है, इसमें से 14 माइनस करें तो 14 आपका ovulation day होगा। और ये 14 आपको उस दिन से काउंट करने हैं जिस दिन आपको पहले दिन पीरियड आए थे। अब थोड़ा सा एक एग्जाम्पल से समझ लें। अगर किसी की साइकिल की लेंथ 28 डेज है, 28 दिन है, तो इसमें से 14 माइनस करें तो आंसर आता है 14, तो 14 उसका ovulation का दिन होगा, उस दिन अंडा रिलीज होगा। और अगर उसी महिला को लास्ट टाइम 3 अगस्त को मेंसेस आए थे तो 3 अगस्त से आगे उसको 14 इसमें ऐड करने हैं तो वो बन जाएंगे 17। 17 अगस्त आपका ovulation day होगा। इसी तरह हर महिला अपना ovulation day निकाल सकती है और जो भी ovulation day निकले उसमें आपको 2 प्लस करना है और 2 माइनस करना है। यानी अगर आपका ovulation day 16 अगस्त निकला है तो उसमें से 2 माइनस करें तो 14 और 15 अगस्त भी शामिल होगा और 17 और 18 अगस्त भी, ये जो 5 दिन होंगे इसको आपका fertile period बोला जाता है।
इन पाँच दिनों में मैक्सिमम चांस होंगे pregnancy होने के और ovulation होने के और अंडे के स्पर्म के साथ मिल जाने के। अगर आप अपने हस्बैंड के साथ मिलती हैं इन दिनों में तो इन खास सिम्टम पे आपको इन सिम्टम पर ध्यान देना है कि ये जो पांच बड़ी सिम्टम मैं आपको बताने वाले हूँ कि अगर ये आपके अंदर इन खास दिनों में आती है तो आप समझे कि आपके अंदर ovulation सही तरह से हो रही है, अंडा रिलीज आपके अंदर हो गया है। तो उसमें सबसे पहली जो सिम्टम है वो है बॉडी टेम्परेचर का बढ़ जाना। हर रोज़ जब आप सुबह सोकर उठती हैं तो इन खास दिनों में आप रेगुलरली अपना बॉडी टेम्परेचर चेक करें। जिस दिन आपका ovulation होगी उस दिन आपका बॉडी टेम्परेचर 0.5 से लेकर 1 डिग्री फ़ारेनहाइट तक इंक्रीज हो जाएगा। अब दूसरा जो बड़ा सिम्टम है ovulation होने की, अंडा रिलीज होने की, वो है सर्वाइकल म्यूक्स। सर्वाइकल म्यूक्स का स्टिकी हो जाना और बिल्कुल क्लियर होना, महिला के अंदर जो नेचुरल डिस्चार्ज होता है, जो पानी आता है, अगर उसको उन दिनों में चेक किया जाए, अगर आप दो उंगलियों के बीच वो डिस्चार्ज रख के दोनों उंगलियों को खोलेगी तो आप देखेंगी कि एक थ्रेड का आकार बन जाएगा, यानी कि स्टिकी हो गया है डिस्चार्ज और बिल्कुल क्लियर वाइट है, तो ये भी एक सिम्टम समझा जाता है कि ovulation हो गई है। तीसरी जो बड़ी सिम्टम है ovulation की वो है पेट की एक साइड में नीचे वाले हिस्से में दर्द का एहसास होना। तो आपने नोट किया होगा कि किसी महीने आपको पेट के एक साइड में दर्द होता है और किसी महीने पेट के दूसरे साइड में दर्द होता है। तो जिस साइड से, जिस साइड की ओवरी से एग रिलीज होता है तो उधर ही आपको पेन का एहसास होगा। और नंबर फोर पे अगर इन symptoms में से कुछ सिम्टम आपके अंदर अपीयर होती हैं, आपको कोई डाउट हो तो आप इसको कंफर्म कर सकते हैं ovulation को अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके। आपके डॉक्टर आपका अल्ट्रासाउंड करेंगे, टीवीएस ट्रांसवजाइनल अल्ट्रासाउंड जिसे कहते हैं। तो अल्ट्रासाउंड में अगर यूट्रस के आसपास या आपकी जो ओवरीज है उनके आसपास फ्लूइड नजर आता है, जो एक्सपर्ट गायनाकोलॉजिस्ट होते हैं वो देख सकते हैं ईजिली, तो ये सिम्टम होता है अंडे के रिलीज होने की। फिर नंबर फाइव पे ovulation टेस्टिंग किट्स मिलती है मार्केट से, बिल्कुल ऐसे ही जैसी pregnancy की किट्स होती हैं, बहुत आसान है उन उनके साथ भी चेक करना। pregnancy टेस्ट की तरह यूरिन के सैंपल के अंदर आप वो स्टिक स्टिप करती हैं, अगर दो लाइन बने तो इसका मतलब कि ovulation हो गई है और अगर एक लाइन बने तो इसका मतलब ovulation नहीं हुई। और फाइनली एक फाइनल टेस्ट कंफर्म करने के लिए कि ovulation हुई है या नहीं हुई है, वो है सीरम प्रोजेस्टेरोन। ये प्रोजेस्टेरोन एक हार्मोन होता है, इसका लेवल चेक किया जाता है खास दिन के ऊपर, और अगर इस लेवल की वैल्यू उस दिन पे राइज कर रही है, बढ़ रही है, तो ये ovulation होने की सिम्टम होती है।
तो किस दिन आपको अपनी प्रोजेस्टेरोन का टेस्ट करवाना है, ये चीज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर किसी महिला के साइकिल की जो लेंथ है वो 28 दिन है तो इसका भी फॉर्मूला ये है कि इसमें से आपको सेवन माइनस करने हैं, तो जो आंसर आएगा उस दिन आपको अपना सीरम प्रोजेस्टेरोन का टेस्ट करवाना है। सपोज कि आपके साइकिल की लेंथ 28 डेज हो तो आप इसमें से सेवन माइनस करें तो 21 साइकिल का जो 21वां दिन होगा उस दिन आपका प्रोजेस्टेरोन का टेस्ट आपको करवाना है। इसी तरह अगर किसी की साइकिल की लेंथ 30 डेज हो तो उसमें से सेवन माइनस करें तो ये ट्वेंटी थ्री जो तेईसवां दिन होगा आपके साइकिल का, उस दिन आपको अपना सीरम प्रोजेस्टेरोन का टेस्ट करवाना है। और अगर ये लेवल एक खास क्वांटिटी से ज़्यादा बढ़े हुए होंगे उस खास दिन पे, तो ये सिम्टम होती है कि आपके अंदर ovulation हो गई है, अंडा रिलीज हो गया है। और अगर किसी महिला के अंदर एग्स सही तरह से नहीं बन रहे, अंडा रिलीज नहीं होता, एग्स की क्वांटिटी अच्छी नहीं होती, जिसकी वजह से वो आ, कोशिश करने के बावजूद pregnancy कंसीव नहीं कर पा रही, बहुत टाइम से ट्राई कर रही है, तो उसके लिए ज़रूरी होता है कि अपने एग्स की क्वालिटी को बेहतर किया जाए। तो फ्रेंड्स बस यही था आज का वीडियो। आई होपफुली मेरा आज का वीडियो आप लोगों के लिए यूजफुल रहेगा। सो मिलते हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।